दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूं कि redmi कंपनी के साथ क्या गलत है। redmi कंपनी अब वो बिल्कुल नहीं रही है जिस चीज के लिए वो जानी जाती थी। हाँ, तो बात करते हैं। देखो, मेरे हाथ में ये redmi note 11 है। डेढ़ साल पहले शायद लिया था मैंने ये। मैंने ये सोच के लिया था कि इसमें अपडेट आएंगे, तीन चार साल तक मस्त अपडेट आएंगे, नई चीज आएगी। तब hyper os अनाउंस हुआ, redmi कंपनी का एक ऐसा ui जो उसकी खराब MIUI की इमेज को चेंज कर देगा, यानी कि उसमें ब्लोटवेयर नहीं देखने को मिलेंगे, प्राइवेसी का बहुत ध्यान रखा जाएगा, सिक्योरिटी का बहुत ध्यान रखा जाएगा, वो क्रैपी नहीं होगा, फालतू के ऐड नहीं आएंगे और मक्खन चलेगा। लेकिन दुखद तौर पर मुझे ये बाद में पता चला कि redmi note 11 में hyper os का अपडेट आएगा ही नहीं। फिर मैंने थोड़ी सी रिसर्च की और जाना कि कौन से फोनों में, redmi के फोनों में hyper os आएगा। तो मैंने देखा कि सबसे पहले जो उनकी सी सीरीज है उसमें hyper os का अपडेट आया, जो कि redmi की बजट सेगमेंट की सीरीज है। फिर मैंने देखा कि इन्होंने क्या किया, सस्ते फोनों में सबसे पहले hyper os दे दिया, यानी कि सी सीरीज। जो इनकी नोट सीरीज है उसमें hyper os के अपडेट का कोई लेना देना ही नहीं था, कोई ठिकाना ही नहीं था। बाद में वो किया, तो यानी सस्ते फोनों में पहले दिया, सस्ते सीरीज में, और अपनी जो premium सीरीज है, जिस चीज के लिए redmi जाना जाता है, नोट सीरीज के लिए, उसमें hyper os का अपडेट बाद में आया। नॉर्मली कंपनीज के साथ ऐसा होता है कि वो अपनी महंगे फोनों में सबसे पहले अपडेट देते हैं, देन सस्ते फोनों में देते हैं। लेकिन redmi कुछ उल्टे पैरों से चल रही है कि वो पहले सस्ते फोनों में देती है hyper os, उसके बाद महंगे फोनों को पूछती है, जिससे एक ट्रस्ट इशू हो जाता है कि आपके फोन में आएगा भी कि नहीं आएगा। मैं तो बता रहा हूं मेरे फोन में नहीं आएगा, और ये बड़ी दुखद बात है दोस्तों, क्योंकि जब हम फोन खरीदते हैं तो ये सोच के खरीदते हैं कि अपडेट आएगा, राइट। अब ये hyper os क्यों बना है आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं कि MIUI की इमेज को चेंज करने के लिए, क्योंकि redmi value for money hardware basis पर देता है, लेकिन सॉफ्टवेयर में एक क्रैपी सॉफ्टवेयर ui देता है जिसमें एड्स आते हैं, फालतू की ऐप्स लोड होके आती हैं, और ये इमेज अभी तक चेंज नहीं हुई है, क्योंकि अभी भी मेजॉरिटी ऑफ डिवाइसेस में MIUI ही चल रहा है। hyper os के कोई अपडेट की ना न्यूज है, ना खबर है, ना कुछ है। एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए डेढ़ साल पुराना फोन एक नया फोन ही होता है। अमीर लोगों के लिए शायद दो, दो महीने में फ़ोन पुराने हो जाते हैं। मिडिल क्लास फैमिली में जब तक फ़ोन एकदम खत्म नहीं हो जाता उसको इस्तेमाल किया जाता है। हमारे यहाँ अगर स्क्रीन टूट जाए तो स्क्रीन बदलवा दी जाती है, battery बैकअप नहीं हो रहे हैं तो एक battery लगवा ली जाती है, और चार्जिंग में इशू आ गया तो वो ठीक करा लिया जाता है। हमारे यहाँ अभी भी मिडिल क्लास फैमिली फ़ोन को रिपेयर करके चलाती है। हम इतने अमीर नहीं है कि हम फ़ोन आएगा तो फ़ोन खरीद लें दूसरा। मैं एक नॉर्मल घर के बता रहा हूँ मैं आपको, मिडिल क्लास फैमिली जो ज़्यादातर भारत में लोग रहते हैं वो फ़ोनों को रिपेयर कराते हैं, हल्की सी इशू होने पर नया फ़ोन नहीं खरीद लेते, तो उनके लिए तो ये फ़ोन ठीक है ही नहीं, राइट। और ये चीज़ देखते हुए कि अगर आप कोई नई चीज़ लेके आते हो तो वो आप अपडेट देते ही नहीं हो फ़ोनों में, कब आएगा नहीं पता। अब ये फ़ोन मेरा डेढ़ साल पुराना है, अब अगर इसमें चार साल बाद या तीन साल बाद hyper os आता है तब तो मेरा हार्डवेयर वैसे भी आउटडेटेड हो चुका, मेरा फ़ोन तो वैसे ही आउटडेटेड हो चुका, तो उसमें फिर ये लोग ये भी एक्सक्यूज़ दे सकते हैं कि भाई आप तो फ़ोन चार साल पुराना है, राइट, आप डिले कर रहे हो ना, मैं थोड़ी दे रहा हूँ। अब अगर आप redmi का फ़ोन खरीदते हो और उसमें कोई गारंटी नहीं है कि उसमें hyper os आएगा जब तक उसके बॉक्स में नहीं लिखा है, तो आपको वो फ़ोन नहीं लेना चाहिए। क्यों लोगे आप? आप पैसे तो उतने ही दे रहे हो ना, नोट तो नए दे रहे हो ना, तो फ़ोन आपको पुराने MIUI के साथ क्यों आप ले रहे हो?
आपके पास और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। अब मैं थोड़ा redmi कंपनी के इतिहास के बारे में बात करता हूँ। redmi कंपनी भारत में आई थी वैल्यू फॉर मनी लेकर। redmi कंपनी कम बजट में ऐसे हार्डवेयर दे रही थी कि कोई भी कंपनी नहीं दे रही थी उस वक्त में, 2015, 14, 16 जो भी वक्त था वो, तो उस वक्त में साइड में कोई और ऐसी कंपनी नहीं थी जो इतने बजट में इतना अच्छा हार्डवेयर दे दे, राइट। सैमसंग भी नहीं थी, कोई भी नहीं थी। तो इंडियन मार्केट को redmi कंपनी ने कैप्चर कर लिया अपनी नोट सीरीज के साथ, जो कि 7000 8000 के में आते थे फोन, बढ़िया देते थे, मतलब मस्त हार्डवेयर देते थे, मस्त सब कुछ बढ़िया देते थे। अब वक्त बदल चुका है दोस्तों, 7000, 8000, 9000, 10000, 12000 में ऐसी बहुत सारी कंपनियां भारत में आ चुकी हैं जो आपको better hardware, better software experience दे सकती हैं। जैसे मोटोरोला, वो एकदम स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस देती है, हार्डवेयर में भी बहुत अच्छे वो देती हैं। और भी बहुत सारी कंपनियां हैं, इवन सैमसंग भी अब बजट smartphone दे रही है, तो कोई पॉइंट नहीं बनता कि redmi का आप खरीदो। redmi कंपनी जो बजट सेगमेंट के लिए जानी जाती थी वो अब वो कंपनी नहीं रही है। आपको पता है पहले redmi के फ़ोन जैसे नोट 4, नोट 5, नोट 4 तक भी तो ये 7000, 8000, 10000 के फ़ोन आया करते थे। आजकल अगर आपको नोट सीरीज़ लेनी है तो वो आपको 30,000 में मिलेगी या 22,000 में, 25,000 में, इस तरह के इनके प्राइस है। अगर आप इनकी प्राइसिंग के पैटर्न को नोटिस करेंगे तो हर साल ये अपनी नोट सीरीज़ को एक से डेढ़ हज़ार रुपये महंगा कर देते हैं। और इस महंगा करने की सीरीज़ में अब वो मुकाम आ चुका है कि redmi के जो नोट सीरीज़ है वो अब एक budget phone नहीं रह गई है, वो एक प्रीमियम सीरीज़ रह गई है। ऐसी प्रीमियम सीरीज़ जिसमें आज भी बहुत सारे ऐसे फीचर मिलते हैं जो एक बेसिक budget phone में मिलते हैं। और इसी के साथ मैं बढ़ता हूं इनके कैमरास की तरफ। redmi note 13 का camera बहुत अच्छा है, नोट 13 प्रो का भी बहुत अच्छा है, लेकिन उसमें आप नोटिस करेंगे कि उसकी इमेज क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी वो नहीं है जो एक प्रीमियम फ़ोन में होनी चाहिए। ये कहते हुए कि इनका नोट सीरीज जो है वो प्रीमियम है, इसमें एक्स्ट्रा शार्पनेस देखने को मिलती है और camera में जो चाइनीज पना है वो भी देखने को मिलता है। redmi के फ़ोनों के camera शुरू से ही बदनाम रहे हैं कि उसमें ब्लू टिंट्स रहती है, बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं और वीडियो या फोटो देखकर आप बता सकते हो कि भाई ये redmi के चाइनीज फ़ोन से या चीप फ़ोन से ली गई वीडियो या फोटो है। ये चीज़ सैमसंग और एप्पल के साथ कभी नहीं हुई। इनफैक्ट और भी बहुत सारी कंपनियां हैं, इनफैक्ट और भी बहुत चाइनीज कंपनियां जिनके साथ ये चीज़ नहीं होती, लेकिन redmi कंपनी के जो कैमराज हैं उनमें ये खास तौर पर देखा गया है कि जो इमेज बेशक साफ होगी लेकिन उसमें एक चाइनीज पना होता है जो आप एक बार में देखकर बता सकते हो। ये चीज़ इनकी अभी तक चेंज नहीं हुई है। अब अगर आपको प्रीमियम फोन लेना है तो मैं कहूंगा आप redmi का बिल्कुल मत लीजिए। प्रीमियम फोन लेना है तो उस कंपनी के लिए लीजिए जो प्रीमियम फोन बनाने में स्पेशलाइज्ड है। मैं ये नहीं कहता कि Xiaomi company as a parent company premium phone नहीं बनाती, xiaomi को आप अगर देखें ओवरऑल तो वो बना सकती है, बट जो redmi सेगमेंट है दोस्तों वो प्रीमियम फोन्स के लिए तो कभी नहीं जाना जाता था भारत में, लेकिन अब वो बना रहा है। लेकिन फिर भी उसमें budget phone वाले बहुत सारी खामियां मिलती हैं आपको, इसलिए भी आपको शायद ये कंसिडर नहीं करना चाहिए, आपको बाकी कंपनीज में जाना चाहिए, सैमसंग में जाना चाहिए, और बहुत सारी कंपनी है उनको कंसिडर करना चाहिए, ना कि redmi को। तो ये परेशानियां मुझे लगती हैं redmi कंपनी में। आइए बात करते हैं और क्या परेशानी लगती है और सिचुएशन अब redmi के लिए कैसे बदल रही है। अब मैं बात करता हूं बिल्ड क्वालिटी की। देखो ये बात हम जानते हैं कि अगर कोई budget phone है तो उसकी बिल्ड क्वालिटी थोड़ी प्लास्टिक वाली होगी, फिंगरप्रिंट पकड़ेगी, इतना ड्यूरेबल फोन नहीं होंगे, पकड़ने से लगेगा कि भाई इतना प्रीमियम फोन नहीं है। ये चीज़ redmi को पता है और उसने चेंज करने के लिए अपनी नोट सीरीज में जो अभी लेटेस्ट आ रहे हैं उसमें vegan leather दिया है। देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, ऐसा लगता है लेदर है एकदम, है ना। लेकिन मैं आपको बता दूं, पिछले कई वक्त में, पिछले सालों में ऐसे बहुत सारे फ़ोन और गैजेट्स आए हैं जो vegan leather दे रहे हैं। अगर सस्ते में vegan leather दिया जाए तो एक वक्त के बाद वो छुटने लगता है। हालांकि अभी थोड़ा टाइम है देखने के लिए कि वो चलता है कि नहीं चलता है, लेकिन नॉर्मली जो लेदर फिनिश जो होती है वो ड्यूरेबल नहीं होती। ग्लास बैग, प्लास्टिक बैग से भी बेकार होती है वो, क्योंकि अगर वो वियर एंड टीयर में ऐसा यूज करते में वो छुटने लगते हैं तो वो उधड़ा हुआ सा महसूस होता है। तो मेरी नज़र में ये बहुत ही बुरी स्ट्रैटेजी है vegan leather देना। इससे अच्छा तो आप बढ़िया क्वालिटी की प्लास्टिक दे दो, वही बेहतर है। तो यहाँ भी अब देखो बिल्ड क्वालिटी पता है budget phone की क्यों बुरी होती है। लोग बोलते हैं यार budget phone इतना प्लास्टिक क्यों दिखते हैं। redmi phones जो बजट वाले थे या जो भी है वो क्या बहुत बल्क में बनते हैं और बहुत ही कम मार्जिन पर बेचे जाते हैं। या तो आप एक फोन बेचो एक लाख का, राइट, एक लाख का बेचो एक फोन जिसमें तीस हजार आपको बचे, तीस हजार आपका प्रॉफिट है। या तो आप दस लाख फोन बेचो जिसमें एक एक रुपए का आपको प्रॉफिट है। जो प्रॉफिट रेशियो है वो लगभग समान ही हो जाता है। लग्जरी गुड्स में आप एक बार बेच के कमा लेते हो, बजट गुड्स में आप बहुत बार बहुत सारी चीजें आपको बेचनी होती है तब कमाते हो। तो ये देखने वाली बात है। इसीलिए भी इनकी जो बिल्ड क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती, बट वो प्रीमियम में ले जाकर भी बिल्ड क्वालिटी को इंप्रूव नहीं कर पा रहे। प्रीमियम में ले जाने के बाद भी vegan leather दे रहे, ऐसा vegan leather जिसमें शायद शिकायत आ रही है कि वो उधर जाता है या जो भी खराब लेदर जो उधड़ने लगता है, ऐसे उसमें इमेज बनी है। तो ये देखो बुरा लगता है मुझे redmi के बारे में आ, कि खराब चीज चल रही है। आई होप आप मेरी बात से सहमत हो गए। नहीं सहमत हो तो भी कमेंट सेक्शन में लिख दो। अगर आप redmi डिवाइस इस्तेमाल करते हो मेरी तरह तो फिर भाई आप बिल्कुल हकदार हो नीचे लिखने के लिए कि आप क्या सोचते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.